महिला शौच के लिए खेत गई थी, बदचलन बताकर बेहोश होने तक पीटा गया। आइए जानते हैं इस शर्मनाक घटना के बारे में। बिहार के मधेपुरा से एक इंसानियत को शर्मसार कर देने वाली घटना सामने आई है, जिसे देखने के बाद ये सवाल मन में उठ रहा है कि क्या हम इस आधुनिक युग में भी इंसान बन पाए हैं। यहाँ एक महिला को सार्वजनिक तौर पर न केवल पीटा गया बल्कि उसका चीर हरण भी किया गया। ये हरकत पूरे गांव के सामने पंचों के आदेश पर की गई। पंचों ने महिला को बदचलन करार देकर अर्धनग्न कर गर्म बांस से पीटने की सजा सुनाई। महिला का गुनाह यह था कि उसने दुष्कर्म की कोशिश कर रहे लोगों का विरोध किया था। पंचों के इस फरमान के बाद भरी सभा में पहले लकड़ी जलाई गई, उसमें बांस का एक डंडा गर्म किया गया, फिर महिला को अर्धनग्न कर उसी डंडे से उसे बेहोश होने तक पीटा गया। ये घटना 19 मार्च को घटित हुई। इस घटना का वीडियो सामने आया है। पुलिस मामले की जांच कर दोषियों पर कार्रवाई करने की बात कर रही है। सदर थाना क्षेत्र के राजपुर गांव में कुछ लोगों ने कथित तौर पर महिला को खेत में किसी गैर मर्द के साथ देखा था। तब उन्होंने इसे वहां पीटा, फिर पंचायत बुला ली। पंचायत में पंचों के आदेश पर वहां मौजूद लोगों ने उसकी साड़ी खींची, फिर उसे जमकर पीटा। मारपीट के बाद उसको डराया भी गया। डर के मारे उसने पुलिस को इस बारे में नहीं बताया। इस बीच कुछ लोग बचाव में भी आए और महिला को अस्पताल पहुंचाया, लेकिन उस घटना की जानकारी पुलिस को नहीं दी गई। जब महिला के साथ बुधवार रात कुछ लोगों ने रेप करने की कोशिश की, तब वो भागकर दोबारा अस्पताल पहुंची और डॉक्टर्स को सब कुछ बताया। फिर स्टाफ ने फोन कर पुलिस को सूचना दी। पीड़ित ने बताया कि रात में करीब 10 बजे शौच के लिए घर के पास मक्के के खेत में गई थी। इस दौरान गांव के शंकरदास, पिंटू दास, प्रदीप दास और अभय दास ने पकड़ लिया और कहा कि मक्के के खेत में तुम्हारे साथ कौन था। हमने बताया कि कोई नहीं, तो वो लोग मेरे साथ मारपीट करने लगे। उसके बाद मेरे साथ दुष्कर्म करने का प्रयास करने लगे और मेरे शरीर पर से चादर लेकर जमीन पर बिछा दिया, साथ ही उसका वीडियो भी बना लिया। इतना ही नहीं, मेरे जेवर भी छीन लिए। इन लोगों से पहले भी विवाद हो चुका है। तो इस शर्मसार कर देने वाली घटना के बारे में आपका क्या कहना है, नीचे हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइए और इस वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सएप पर ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।